So hello and welcome to my YouTube channel technical Azmi channel में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए सो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं वीवो फोन के Android 13 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। हाँ जी दोस्तों, वीवो के Android 13 लेटेस्ट अपडेट का रिलीज डेट आ चुका है। फाइनली मैं आप लोग को बताऊंगा इस वीडियो में रिलीज डेट के बारे में एंड यहाँ पे आप बात करेंगे कौन कौन से डिवाइस को Android 13 का लेटेस्ट अपडेट देखने को मिलेगा। इसी वीडियो में आप लोग को सभी डिवाइस का नाम बताने वाला हो सके आपका भी डिवाइस का नाम इस वीडियो में आ जाए। तो फाइनली दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा, तभी जाके आप लोग को समझ में आएगा कि Android 13 का लेटेस्ट अपडेट कब तक आपको सभी वीवो के डिवाइस में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इससे पहले हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग फॉलो कर लेना। तो फाइनली हम बात करने वाले हैं वीवो फोन के Android 13 लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो चलते हैं अपने फोन के स्क्रीन पे और आप लोग को चल के बता देता हूं। तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं वीवो फोन के Android 13 लेटेस्ट अपडेट के बारे में, जो कि यहाँ पे कुछ रिलीज डेट आ चुका है। यहाँ पे मेरे पास कुछ लिस्ट है तो मैं आप लोग को इसमें बताऊंगा कौन कौन से डिवाइस का नाम है यहाँ पे एंड कौन कौन से डिवाइस को कब तक अपडेट देखने को मिल जाएगा। तो फाइनली यहाँ पे आप लोग को चल के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे Vivo Funtouch OS 13 and version OS iQOO UI 4.0, यहाँ पे Android 13 update रोली रोल आउट यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है इशू। इसके बाद नीचे आप देख सकते हैं इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पे, जो कि हमारा लिस्ट यहाँ पे 12 अप्रैल 2022 यहाँ पे जो कि इसमें रिलीज डेट का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद नीचे मिल जाता है आपको Android 13 नीचे मिल जाता है। उसके बाद नीचे आएंगे स्क्रॉल डाउन करके तो यहाँ पे फोन का नाम भी आप लोग को देखने को मिल जाता है, आईको फोन है। उसके बाद नीचे आएंगे और नीचे आएंगे, यहाँ पे मैं आपको लिस्ट में आपको सभी डिवाइस का नाम बताने वाला हूँ। तो जैसे कि यहाँ पे नीचे देख सकते हैं हमारा फोन यहाँ पे Vivo X70, Vivo X70 Pro, Vivo X70 Pro Plus and Vivo X60 and Vivo X60 Pro। तो यहाँ पे इन डिवाइसों का नाम देखने को मिल जाता है। यहाँ पे इन सभी डिवाइसों को Android 13 का लेटेस्ट अपडेट देखने को मिलेगा। फाइनली अब नीचे आते हैं तो नीचे आप लोग को देखने को मिल जाता है बीटा अपडेट यहाँ पे। तो इसमें आपको सभी डिवाइस का नाम दिया जो कि वीवो का X60 Pro Plus and Vivo का X60 S, यहाँ पे वीवो का X60T, ये सभी डिवाइसों का नाम यहाँ पे दिया है। इसके नीचे आप देख सकते हैं वीवो का V23 5G। अगर आपके पास वीवो का V23 5G phone है तो उसमें भी आपको लेटेस्ट अपडेट देखने को मिल जाएगा Android 13 and Funtouch OS 13 का अपडेट। तो फाइनली यहाँ पे आप देख सकते हैं लिस्ट में नाम दिख रहा होगा। अब नीचे आते हैं आप तो नीचे आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पे Vivo V23 Pro 5G and Vivo Y33, Vivo Y33T and Vivo Y33s। अगर आपके पास वीवो का Y33s phone है तो उसमें भी आपको Android 13 का अपडेट देखने को मिल जाएगा। अब नीचे देख सकते हैं यहाँ पे वीवो का मिल जाता है, दो फोन है यहाँ पे वीवो का या Y33s 5G phone है। इन सब सभी फोनों में Android 13 का अपडेट देखने को मिल जाएगा। उसके नीचे आते हैं तो नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे वीवो का Y50, fifty five यहाँ पे फाइव जी फोन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि यानी कि वीवो का वाई पचपन पचपन फोन में भी आप लोग को यहाँ पे एंड्रॉइड 13 का अपडेट देखने को मिल जाएगा। नीचे आते आएंगे तो यहाँ पे मिल जाएगा वीवो का वाई पचपन एस फाइव जी, वीवो का वाई ट्वेंटी वन, वीवो का Y twenty one five G, Vivo का वाई ट्वेंटी वन ई नीचे मिल जाता है। यहाँ पे इन सभी डिवाइसों का नाम देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे मिल जाएगा वीवो का Y twenty one E five G, Vivo का iQOO nine, iQOO nine S E, iQOO nine pro, iQOO seven. यहाँ पे आपको इन सभी डिवाइसों का नाम देखने को मिल जाता है, आईको का भी फोन का। अब नीचे आते हैं, यहाँ पे iQOO seven India, iQOO seven, iQOO six यहाँ पे मिल जाता है, iQOO note five, iQOO Nova five S, ये सभी डिवाइसों का नाम इसके अंदर देखने को मिल जाता है। अब नीचे यहाँ पे सभी आईको फोन का भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो फाइनली जो, जो कि यहाँ पे मैंने आप लोग को बता दिया Release date है यहाँ पे, जो कि ये जल्द ही आपको जो कि अप्रैल में इसमें काम चलना स्टार्ट हो चुका है एंड्रॉयड 13 के लेटेस्ट अपडेट पे, जो कि अप्रैल के मंथ में यहाँ पे एंड्रॉयड 13 के अपडेट पे काम होना स्टार्ट हो चुका है, वर्कर यहाँ पे काम कर रहे हैं। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे Release date इसका है आपको जून से लेकर जुलाई तक इस सभी डिवाइसों में यहाँ पे Release date जो कि बीटा अपडेट देखने को मिलेगा टेस्टिंग के लिए, उसके बाद सभी डिवाइसों में प्रोवाइड किया जाएगा, जो कि इसको लग, लगभग 8 से 7 महीना लग जाएगा इसको अपडेट मिलने में। फाइनली मैंने आप लोग को बता दिया आपके डिवाइस में भी यहाँ पे आपका भी डिवाइस का नाम आया होगा। यहाँ पे अगर आपके पास वीवो का बी ट्वेंटी थ्री फोन है, अगर आपके पास वीवो का B twenty three five G phone है, अगर आपके पास Y33s फोन है, तो इन सभी डिवाइसों का भी नाम इसके अंदर है। Finally Android 13 and Funtouch OS 13 का भी अपडेट आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आप लोग को लिस्ट बता दिया एंड्रॉयड 13 के बारे में, तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा कब तक यहाँ पे एंड्रॉयड 13 का अपडेट देखने को मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे अप्रैल का लिस्ट आया था। अप्रैल में यहाँ पे काम होना स्टार्ट हो चुका है, यहाँ, यहाँ पे एंड्रॉयड 13 पे वर्क होना स्टार्ट हो चुका है। फाइनली यहाँ पे इस अपडेट को मिलने में आपको कम से कम 7 से 8 महीना लग सकता है। फाइनली यहाँ से जून से स्टार्ट हो जाएगा बीटा अपडेट देना। बीटा अपडेट देने में समय लगता है, उसके बाद सभी डिवाइसों में मिलते मिलते समय लग जाएगा। तो फाइनली मैंने आप लोग को बता दिया कौन कौन से डिवाइस में एंड्रॉइड 13 का अपडेट देखने को मिलेगा एंड आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। I hope अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के एंड प्रेस कर लेना, ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाबा दोस्तों।